डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस प्यारे यूट्यूब चैनल पर। मैं आपका सर मिस्टर डी कुमार। पूर्व की ही भांति इस वीडियो में भी क्लास टेंथ के NCERT Math का आठवां अध्याय जो कि त्रिकोणमिति का है, तो इनसे एक्सरसाइज 8.4 से जो आपका पांचवा क्वेश्चन है, जिसमें लगभग 10 क्वेश्चंस प्रूफ करने के लिए दिए गए हैं, जिसमें मैंने आप लोगों को एक से लेकर नौ तक के जितने भी प्रश्न हैं उन सभी को प्रूफ करके दिखा दिया हूं। उन सभी वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। फिलहाल मैं आपको इस वीडियो में जो आपका अंतिम प्रश्न रह गया है, दसवां प्रश्न, जो कि है one plus tan square A बट्टा one plus cot square A equals to one minus tan A बट्टा वन माइनस कॉट ए का whole square equals to tan square A. तो ये आप लोगों को प्रूफ करना है। तो मैं आपको इस वीडियो में इसको प्रूफ करके दिखाऊंगा। इससे पहले अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और आप चाहते हैं NCERT Math का कंप्लीट सॉल्यूशन पाना, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, ताकि आपको हर एक आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन अप टू डेट मिलती रहेगी। तो चलिए स्टूडेंट्स, आपका जो पांचवा का दसवां क्वेश्चन है, जो कि इस एक्सरसाइज का अंतिम प्रश्न है, तो उसे सिद्ध करके दिखाता हूं। तो आप देख सकते हैं सेम क्वेश्चंस पेज पे राइट डाउन कर लिया गया है। अब इसे जो है सिद्ध करते हैं। तो देखिए यहाँ पे दिया गया तीन टर्म में। इससे पहले आप जो भी क्वेश्चंस देख रहे थे वो आपका केवल दो टर्म में था, लेकिन यहाँ पे तीन टर्म का मतलब क्या होता है, जैसे देखिए यहाँ पे दिया गया है one plus tan square A बट्टा one plus cot square A, इसको आपको प्रूफ करके दिखाना है टेन स्क्वायर ए। इसी प्रकार वन माइनस टेन ए बट्टा वन माइनस कॉट ए का होल स्क्वायर, इसे भी प्रूफ करके दिखाना है वन टेन स्क्वायर ए। देखिए मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाना चाहूंगा। जैसे आप कहीं भी देखते होंगे लिखा रहता है x equals to y equals to one, इसका मान, इसका मतलब होता है x का भी मान वन है, y का भी मान वन है। तो यहाँ पे चूंकि हमें सिद्ध करना है, इसका भी मतलब यही हुआ कि one plus tan square A बट्टा one plus cot square A बराबर होगा टेन स्क्वायर ए, और फिर जो सेकेंड टर्म है वन माइनस टेन ए बट्टा वन माइनस कॉट ए का whole square equals to tan square A. तो ये हमें अलग अलग सिद्ध करके दिखाना है। तो चलिए सबसे पहला टर्म हम लेते हैं। जो पहला आपका टर्म दिया गया है ये आप देख सकते हैं one plus tan square A बट्टा one plus cot square A. देखिए इसको आपको हल करेंगे इसका, तो आप हल लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए अब इसको क्या कर सकते हैं, one plus tan square A को आप लिख सकते हैं साइन स्क्वायर ए बट्टा कॉस स्क्वायर ए। इसी प्रकार नीचे में भी one plus cot square A tan A tan square A का उल्टा होता है, तो ये हो जाएगा आपका उलट जाएगा कॉस स्क्वायर ए बट्टा साइन स्क्वायर ए। देखिए यहाँ पे टेन स्क्वायर ए है, साइन स्क्वायर ए बट्टा कॉस स्क्वायर ए, तो कॉट स्क्वायर ए क्या हो गया, कॉस स्क्वायर ए बट्टा साइन स्क्वायर ए। अब देखिए इसका आपको भिन्न जोड़ आता होगा, तो भिन्न जोड़ आप करेंगे तो यहाँ देखिए बट्टा में कुछ नहीं है तो एक है, बट्टा में कुछ नहीं है तो एक है। अब यहाँ पे देखिए एक और कॉस स्क्वायर ए का एलसीएम कॉस स्क्वायर ए ही हो जाएगा। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे आपका आ जाएगा कॉस स्क्वायर ए, और फिर जब जिसका डिनोमिनेटर समान होता है और उसका एलसीएम भी समान होता है तो जो न्यूमरेटर होता है, अंश होता है, जैसे का तैसे आ जाता है। आपने भिन्न जोड़ पढ़ा भी होगा, आपको ये जानकारी भी होगा। बट्टा देखिए वन और साइन स्क्वायर ए का एलसीएम होगा साइन स्क्वायर ए ही, और जब आप इसको कैलकुलेशन करेंगे तो ये आपका आ जाएगा साइन स्क्वायर ए। क्यों आएगा? तो देखिए वन से साइन स्क्वायर ए में भाग देंगे तो आपका भागफल साइन स्क्वायर ए ही आएगा, जिसको आप ऊपर से गुना करेंगे एक से तो साइन स्क्वायर ए ही रहेगा, प्लस कॉस स्क्वायर ए। अब आपको पता होगा, आपको फॉर्मूला मैंने बता दिया है, जो आपको बेसिक फॉर्मूला का वीडियो प्रोवाइड करवाया गया है एक्सरसाइज 8.4 का, तो उसमें मैंने आपको त्रिकोणमितीय अनुपातों के बीच संबंधों का फॉर्मूला बताया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि sine square A plus cos square A हो या cos square A plus sine square A हो तो उसका मान एक होता है। तो इसके बदले में आप ऊपर में देख रहे हैं cos square A plus sine square A, तो इसके बदले में एक हो जाएगा। बट्टा देखिए कॉस स्क्वायर ए तो जैसे का तैसे ही रह जाएगा। उसी प्रकार नीचे में भी आप देख सकते हैं sine square A plus cos square A, इसका भी मान एक होगा, बट्टा यहाँ पे आप लिख सकते हैं साइन स्क्वायर ए। अब देखिए इसको भाग कहते हैं, ये भाग का चिन्ह है, और ऊपर भी बट्टा वाला नीचे भी बट्टा वाला, मतलब फ्रैक्शन में है। इसको आप गुना में चेंज करेंगे तो देखिए वन बाय, इसको मैं आपको सिंपल टर्म में बता देता हूँ, ये वन बाय कॉस स्क्वायर है और इसको भाग कहते हैं तो भाग का चिन्ह इस प्रकार से होता है, और बट्टा में है one minus sine square A है। अब आपको भिन्न भाग आता होगा, जब इसको कन्वर्ट करेंगे गुना में one by cos square A, इसको गुना में कन्वर्ट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, पलट जाएगा संख्या, sine square A by one. तो इस तरह से ये क्या आ गया आपका साइन स्क्वायर ए बट्टा कॉस स्क्वायर ए, और साइन स्क्वायर ए बट्टा कॉस स्क्वायर ए क्या होता है, अभी आपने देखा कि टेन स्क्वायर ए के बदले में साइन स्क्वायर ए बट्टा कॉस स्क्वायर ए लिखा गया है, तो इसको आप लिख सकते हैं tan square A, tan square A, यही आपको लाना भी है। देखिए इसके बदले में ये आ गया, तो इस तरह से पहला टर्म का जो है टेन स्क्वायर ए आ गया। इसी प्रकार दूसरा टर्म का भी ये लाना है, तो पहले क्या करते हैं, इसको हम इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं। अब देखिए फिर दूसरा जो आपका टर्म है ये आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया, यही मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, वन माइनस टेन ए बट्टा वन माइनस कॉट ए का होल स्क्वायर है। तो देखिए सिंपल आपको टेन कॉट को साइन कॉस में बदल लेना है, तो वन माइनस टेन ए होता है साइन ए बट्टा कॉस ए। देखिए टेन ए का ही फॉर्मूला होता है साइन ए बट्टा कॉस ए, और जब टेन ए में स्क्वायर लगा होगा तो इसमें भी हम स्क्वायर लगा देते हैं, और बट्टा नीचे में हो जाएगा one minus cos A tan A का उल्टा होता है तो कॉस ए बट्टा साइन ए हो जाएगा, और टोटल का होल स्क्वायर है तो हम टोटल का होल स्क्वायर कर लेंगे। अब देखिए जब आप इसको सिद्ध करेंगे ना, इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपका आएगा cos A minus sine A बट्टा में फिर आपका कॉस ए ही हो जाएगा जब आप भिन्न घटाव निकालेंगे, और बट्टा फिर नीचे में देखिए ये आ जाएगा sine A minus cos A बट्टा साइन ए आ जाएगा, और टोटल का होल स्क्वायर है तो टोटल का हम होल स्क्वायर कर देते हैं। अब देखिए आगे, आगे जब इसको सॉल्व करेंगे तो ऊपर है cos A minus sine A और नीचे है sine A minus cos A, तो हम प्रयास करेंगे या तो नीचे वाले sine A minus cos A को cos A minus sine A बना ले, या ऊपर वाले cos A minus sine A को sine A minus cos A बना ले, ताकि एक टर्म रहेगा तो ये दोनों आपस में कट जाएगा। तो देखिए अगर या तो ऊपर या तो नीचे कहीं भी अगर माइनस आप कॉमन ले लेते हैं तो ये दोनों आपस में इक्वल हो जाएगा, किसी एक जगह आपको कॉमन लेना है। तो देखिए इसको सबसे पहले हम लिख क्या सकते हैं, इसको लिख सकते हैं कॉस ए माइनस साइन ए बट्टा कॉस ए, और ये तो आपका, आपको पता है भाग का चिन्ह होता है, तो इसको गुना में कन्वर्ट करेंगे तो नीचे वाला तो ऊपर जाएगा ही, आपको पता ही है नीचे वाला ऊपर जाएगा, और माइनस कॉमन ले लेते हैं इसमें, ये बट्टा में माइनस कॉमन लेंगे तो ये आपका हो जाएगा cos A minus sine A. बाकी आप माइनस से फिर से गुना करके देखिए तो माइनस से गुना करिएगा तो देखिए minus minus plus sine A minus cos A, ये वाला टर्म आ जाएगा। अब चूंकि इसका होल स्क्वायर है तो इसका हम होल स्क्वायर कर देते हैं। अब देखिए ये टर्म, ये वाला टर्म और ये वाला टर्म एक है, तो आपको पता है कि भिन्न गुना में कोना कोनी भी गुना कर सकते हैं जब कटने वाला हो, तो ये दोनों टर्म समान है तो इस टर्म से ये टर्म कट जाएगा। अब माइनस फाइनली ऊपर ही जाता है तो आप सभी को पता होगा कि ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा आपका माइनस साइन ए, ये माइनस साइन ए बट्टा कॉस ए, इसका हो जाएगा होल स्क्वायर। अब देखिए माइनस और साइन ए बट्टा कॉस ए का होल स्क्वायर मतलब माइनस का भी स्क्वायर हो जाएगा और साइन ए बट्टा कॉस ए का भी होल स्क्वायर हो जाएगा। तो माइनस का पावर सम संख्या आपने पढ़ा होगा प्लस ही हो जाता है, वैसे भी माइनस को दो बार गुना करेंगे तो माइनस माइनस प्लस होता है। तो फाइनली आप जब इसको लिखेंगे, इसको आप क्या लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर ए बट्टा कॉस स्क्वायर ए, और ये होता क्या है, ये आपका होता है टेन स्क्वायर ए होता है। तो इस तरह से ये आपका इक्वेशन सेकेंड हो गया। तो देखिए जब आप फर्स्ट और सेकेंड को कंपेयर करेंगे, फर्स्ट जो आपका टेन स्क्वायर ए आया है ये आया है one plus tan square A बट्टा one plus cot square A से, और फिर सेकंड जो आया है वन माइनस टेन ए बट्टा वन माइनस कॉट ए के होल स्क्वायर से। तो देखिए जब फर्स्ट और सेकंड दोनों का आर एच एस इक्वल हो, देखिए आर एच एस इक्वल है, ये भी टेन स्क्वायर है, ये भी टेन स्क्वायर है, तो एल एच एस भी आपस में इक्वल होगा। जिस प्रकार एल एच एस अगर इक्वल होता है तो आर एच एस इक्वल हो जाता है, उसी प्रकार अगर आर एच एस इक्वल है मतलब दायां पक्ष इक्वल है तो बायां पक्ष भी ऑटोमेटिकली इक्वल होगा। तो आप लिख सकते हैं समीकरण फर्स्ट तथा सेकंड से आप तुलना कर रहे हैं तो फर्स्ट तथा सेकंड से आप क्या प्राप्त करते हैं, one plus tan square A बट्टा one plus cot square A equals to one minus tan A बट्टा वन माइनस कॉट ए का होल स्क्वायर इक्वल्स टू ये आपका जो मान इसका आता है ये टेन स्क्वायर ए आता है। तो ये आपका क्या हो गया, फाइनली प्रूफ हो गया। तो आप जो है प्रूफ्ड लिख सकते हैं। तो देख लिया आप किस प्रकार से कितना आसान होता है प्रूफ करने वाले क्वेश्चंस को प्रूफ करना। अगर आपको थ्योरी पता रहेगा, इसका कंसेप्ट पता रहेगा जो मैंने आप लोगों को बताया हूं, तो आप आसानी पूर्वक किसी भी तरह के प्रूफ करने वाले क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। तो आशा करता हूं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी प्रकार के आगे आने वाले एक्सरसाइज के क्वेश्चंस का सॉल्यूशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए। मिलते हैं नए वीडियो में नए एक्सरसाइज के क्वेश्चंस के सॉल्यूशन के साथ। तब तक के लिए अलविदा। जय हिंद, जय Bharat. Thank you, thank you so much.